Hello friends M K foods में आप सबको बहुत बहुत welcome है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी से गोलगप्पों की रेसिपी, बट सबसे पहले आप ये सुनें। जी हाँ तो आप देख सकते हैं कि कितने ज़बरदस्त क्रिस्पी खस्ता गोलगप्पे बने हैं। तो आपके भी बिल्कुल इसी तरह के क्रिस्पी से मार्केट स्टाइल गोलगप्पे बनेंगे अगर आप सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे। आपने बस इंग्रेडिएंट्स का ध्यान रखना है और आपके भी बड़े मज़ेदार किस्म के गोलगप्पे बन के तैयार हो जाएंगे। गोलगप्पों के लिए जो हमारे पास यहाँ पे सामान है, यहाँ पे हमने एक ग्लास सूजी ली है, थ्री टेबल स्पून हमारे पास मैदा है, हमारे पास क्वार्टर टेबल स्पून नमक और यहाँ पे हमारे पास बेकिंग पाउडर है। मीठा सोडा आप ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, बेकिंग पाउडर मीठा सोडा दोनों एक ही बात होती है। और आधा कप हमारे पास यहाँ पे पानी है। यहाँ पे आपने इंग्रेडिएंट्स का बहुत ध्यान रखना है, तभी आपके गोलगप्पे बिल्कुल अच्छे और खस्ता खस्ता बनेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। हमने यहाँ पे एक ग्लास यहाँ पे हमने सूजी ली है, इसके अंदर हमने थ्री टेबल स्पून मैदा डाला है, तीन टेबल स्पून ही मैदा जाएगा। और साथ में हमने यहाँ पे नमक और बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, मीठा सोडा आप इसे कह सकते हैं, यहाँ पे डाला है क्वार्टर टेबल स्पून, यानी कि हमने एक चौथाई एक चौथाई चम्मच यहाँ पे नमक और बेकिंग पाउडर मीठा सोडा डाला है। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। डो तैयार करने के लिए यहाँ पे हमने पानी लिया है, आधा ग्लास पानी लिया है। एक कप अगर हमारे पास सूजी है तो हमारे लिए डो गूंदने के लिए आधा ग्लास पानी इनफ रहेगा। इससे हमारी बहुत ही ज़बरदस्त ही डो रेडी हो जाएगी। सबसे पहले हमने पानी डाल के चम्मच से ही डो को यहाँ पे मिक्स करना शुरू कर देना है। बहुत ही आराम से ये डो रेडी हो जाती है। चम्मच से ही आप देख सकते हैं कि आधे से ज़्यादा डो, डो यहाँ पे रेडी हो चुकी है। बस फिर हमने हाथ की मदद से इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह नीट कर लेना है और हमारी ज़बरदस्त गोलगप्पों की डो बन के यहाँ पे रेडी है। डो को हमने ना ज़्यादा सख्त गूंदना है आटा, ना हमने बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रखनी है, हमने मीडियम रखनी है। ठीक है, यहाँ पे हमारा बहुत ज़बरदस्ती डो बन के रेडी है गोलगप्पों की। इसे हमने पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट दे देना है। खट्टे पानी के लिए यहाँ पे हमने लिया है धनिया, पुदीना और पाँच हरी मिर्चें हैं। इनका हमने बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। इससे खट्टे पानी में बहुत ही ज़बरदस्त सा किक आता है। फिर यहाँ पे हमारे पास इमली का पल्प है। इमली यहाँ पे एक पाव इमली थी, इसे पूरी रात मैंने पानी में भिगो के रख दिया था। हमने इसके बीज यहाँ पे सेपरेट कर लिए हैं। यहाँ पे हमने जो धनिया, पुदीना और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था वो हमारे पास दो चम्मच है। और मसालों में हमारे पास यहाँ पे वन टेबल स्पून नमक है, चाट मसाला है, ज़ीरा पाउडर है और लाल मिर्च का पाउडर है। ये सारे स्पाइसेस हमने वन टेबल स्पून ले लिए हैं। यहाँ पे एक पाव इमली से हमारा खट्टा पानी आराम से दो से तीन लीटर के करीब बन जाता है, इतनी ज़बरदस्त सा। फिर हमने यहाँ पे जो इमली का हमारे पास पल्प था उसके अंदर हमने जो हमारा धनिया, पुदीना और हरी मिर्च का पेस्ट था वो शामिल कर देना है। ऊपर से हमने सारे मसाले शामिल कर देने हैं इसके अंदर और इन सारी चीज़ों को हमने यहाँ पे अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ पे। और ये जो हमारा खट्टे पानी का यहाँ पे बैटर है वो बन के अच्छी तरह रेडी हो चुका है। बस इसके लिए आपने कुछ भी नहीं करना, बहुत ही ज़बरदस्त सा बनता है और बिल्कुल मार्केट स्टाइल यहाँ पे फ्लेवर आएगा खट्टे पानी का। बिल्कुल इसमें सारे जो स्पाइसेस होते हैं वो इक्वल है, ना ज़्यादा खट्टा होता है, ठीक है, और बहुत ही बैलेंस टेस्ट होता है। बस फिर आपने कोई भी जग ले लेना है, उसमें आपने ये इमली का पल्प शामिल कर देना है और ऊपर से पानी डाल के इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे गोलगप्पों के साथ खट्टा पानी भी बहुत ही ज़बरदस्त सा बन के रेडी हो चुका है, देख सकते हैं। इसे अच्छी तरह आपने मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मैंने आधी इमली का पल्प यूज़ किया है, ठीक है, इससे हमारा आराम से यहाँ पे डेढ़ लीटर के करीब खट्टा पानी बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त सा आप इसका कलर भी देख सकते हैं और ये टेस्ट में भी बिल्कुल मार्केट स्टाइल होगा और बहुत ही ज़बरदस्त सा बना है खट्टा पानी। बस यहाँ पे खट्टा पानी रेडी है। अब हमने गोलगप्पों की फिलिंग यहाँ पे रेडी कर लेनी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने बॉयल आलू लिए हैं, इन्हें छोटा छोटा काट लिया था।
चने लिए हैं हमने फिलिंग में। एक हमारे पास हरी मिर्च थी, इसे भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे भी अच्छी तरह चॉप कर लेना है। टमाटर लिया है, इसे भी अच्छी तरह चॉप कर लिया है। और स्पाइसेस में हमारे पास है हाफ़ टेबल स्पून नमक, चाट मसाला, ब्लैक पेपर पाउडर, ज़ीरा पाउडर और रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर। ये सारे स्पाइसेस हमारे पास हाफ़ टेबल स्पून थे। फिर यहाँ पे हमने एक बाउल लेना है, इसके अंदर हमने चने शामिल कर दिए हैं, सारी चीज़ें अपनी शामिल कर देनी है, आलू शामिल कर देने हैं और ऊपर से हमने इसमें स्पाइसेस डाल के इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे तो हमारे गोलगप्पों की जो बहुत ही ज़बरदस्त सी फिलिंग है वो भी यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगी। आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को हमने बाउल में शिफ्ट कर देना है और बस मिक्स कर लेना है तो गोलगप्पों की फिलिंग भी बन के यहाँ पर रेडी है। जितनी देर में हम ये सारा सामान रेडी करें उतनी देर में हमारी डो को भी यहाँ रेस्ट मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम गोलगप्पे बनाना स्टार्ट कर देंगे। सारी चीज़ें हमने डाल दी, मसाले डाल देने हैं इसमें और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को। और यहाँ पे हमने जितनी भी वेजिटेबल्स है ताकि अच्छी तरह रेडी हो जाए। यहाँ पे फिलिंग हमारी रेडी है। तो अब हम बढ़ते हैं गोलगप्पे बनाने की तरफ। जी, अब हम गोलगप्पे बनाने की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे हमने गोलगप्पे की एक डो ले ली है, हमने एक पेड़ा ले लेना है और इसे अच्छी तरह बारीक सा बेल लेना है। यहाँ पर गोलगप्पे के पेड़े को बहुत ही ज़बरदस्त हमने बेल लेना है। आपने इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि जो गोलगप्पे के पेड़ा है वो हम बहुत ही अच्छा सा बारीक सा यहाँ पे बेलें। जितनी अच्छा हम बेलेंगे, जितनी बारीक होगी यहाँ पे रोटी, उतने ही ज़बरदस्त और क्रिस्पी से गोलगप्पे बन के रेडी होंगे। ठीक, अच्छी तरह हमने यहाँ पे पेड़ा जो है बेल लिया है। उसके बाद यहाँ पे पेड़ा बेलने के बाद हमने कोई भी कटर ले लेना है आपके पास जो भी हो, और यहाँ पे मीडियम साइज़ के हमने गोलगप्पे बनाकर रेडी कर लेने हैं। देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह सारे गोलगप्पे यहाँ पे काट लिए हैं। जो एक्स्ट्रा हमारी रोटी है वो हमने साइड पे कर लेनी है। देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त से यहाँ पे पतले पतले गोलगप्पे बन के रेडी हो चुके हैं। दूसरी साइड पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख देना है। तेल हमारा अच्छी तरह गर्म होना चाहिए, खोलता हुआ गर्म होना चाहिए ताकि हमारे गोलगप्पे बहुत ही अच्छे से और परफेक्ट से बने। बस यहाँ पे तेल जो है हमारा अच्छी तरह खोलता हुआ गर्म है। फिर हमने गोलगप्पा लेना है और तेल के अंदर यहाँ पे शामिल कर देना है। अब यहाँ पर थोड़ी सी ट्रिक होती है गोलगप्पा बनाने के लिए। अरे गोलगप्पे ज़्यादातर लोगों के जो गोलगप्पे होते हैं वो अच्छी तरह फूलते नहीं हैं, ठीक है। ये शिकायत होती है कि गोलगप्पा फूल नहीं रहा। यहाँ पे आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने गोलगप्पों को बारी बारी तेल के अंदर डालना है, ठीक है। और जैसे ही आप गोलगप्पा डालें, या तो आप ऊपर से इसके ऊपर तेल डालें ताकि ये फूल जाए, या फिर आपने गोलगप्पा डालते साथ ही ऊपर से जो आपका चम्मच है उससे आपने गोलगप्पे को तेल के अंदर प्रेस करना है। और जब आप तेल के अंदर प्रेस करेंगे तो वो खुद ब खुद ही फूल कर ऊपर की तरफ आपका चम्मच जब आएगा, ठीक है, तो आपका गोलगप्पा बहुत ही ज़बरदस्त फूला हुआ गोलगप्पा निकल आएगा। यहाँ पर हमने गोलगप्पे का एक बैच रेडी कर लिया है और आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त क्रिस्पी से गोलगप्पे यहाँ पे बन रहे हैं। फिर हम मज़ीद गोलगप्पे रेडी कर लेंगे। देख सकते हैं आपने तेल में सबसे पहले गोलगप्पा डालना है, ऊपर से आपने चम्मच से प्रेस करना है तो वो नीचे से खुद ही फूलना शुरू हो जाता है। और जब आपका चम्मच वो फूलेगा गोलगप्पा तो आपके चम्मच को ऊपर धकेलेगा और आराम से यहाँ पे आपका फूला हुआ गोलगप्पा बन के रेडी हो जाएगा। यहाँ पे हमारे दूसरा बैच भी गोलगप्पे का रेडी हो गया है। इसी तरह हमने सारे गोलगप्पे बना लेने हैं और माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कितने फूले फूले और मज़ेदार से हमारे गोलगप्पे यहाँ पे बन के रेडी हो चुके हैं। बस हमारी सारी चीज़ें रेडी हैं। यहाँ पे क्रिस्पी से हमारे गोलगप्पे बन के यहाँ पे रेडी हो चुके हैं बड़े मज़ेदार से। खट्टा पानी हमारा बहुत ही अच्छा सा बन के रेडी हो चुका है। हमारे पास फिलिंग है और यहाँ पे हमारे पास इमली और आलू बुखारे की मीठी चटनी है। इसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, तो आप वहाँ से आप इसकी रेसिपी देख लीजिएगा। और बहुत ही ज़बरदस्ती मीठी चटनी बनी थी, तो आप भी मीठी चटनी बनाइएगा और गोलगप्पों के साथ इंजॉय कीजिएगा। अब यहाँ पे आप क्रिस्पीनेस चेक करें गोलगप्पों की।
ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी आप देख सकते हैं, खस्ता बने हैं, क्रिस्पी बने हैं, एकदम मार्केट स्टाइल बने हैं। अगर आप भी सारे स्टेप फॉलो करेंगे तो आपके भी गोलगप्पे इसी तरह बहुत ही ज़बरदस्त से बनेंगे। बस फिर हम यहाँ पे टेस्टी से अपने गोलगप्पे बनाते हैं, इंजॉय करते हैं। यहाँ पे गोलगप्पे फिलिंग आपने ऐड कर लेनी है, ऊपर से मीठी चटनी आप ऐड कर लेंगे। फिर मीठी चटनी ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, गोलगप्पे को अच्छी तरह पानी में डिप करना है और फिर आपने गोलगप्पा इंजॉय करना है। उम्मीद है आपको ये गोलगप्पे की टेस्टी सी रेसिपी पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये खस्ता गोलगप्पों की रेसिपी पसंद आई है तो आप भी बनाएं, सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपके भी इसी तरह मज़ेदार गोलगप्पे बनेंगे। ठीक है, यहाँ पे एक और बार हम गोलगप्पों का क्रिस्पी टेस्ट ले लेते हैं और ये आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त और खस्ता से गोलगप्पे हमारे बन के रेडी हैं। तो आप भी जाएं, बनाएं, अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ गोलगप्पे बनाकर एंजॉय करें। अगर आपको गोलगप्पों की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।